Bihar विधानसभा अध्यक्ष ने बजट सत्र के समापन पर नई परंपरा की शुरुआत की। राष्ट्रगीत की बजाय Bihar गीत से बजट सत्र संपन्न हुआ,
मेरे भारत के कंठहार तुझको शत शत वंदन Bihar.
जिसके बाद Bihar की सियासत गर्मा गई। बीजेपी नेता और विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा ने राष्ट्रगीत न गाए जाने को लेकर राष्ट्रगीत का अपमान बताया। सिन्हा विधानसभा के अध्यक्ष बने, लेकिन महागठबंधन की सरकार बनने के बाद इस निर्णय को पलट दिया गया। शीत सत्र के अंतिम दिन ये फैसला हुआ कि अगले सत्र से सत्र का समापन Bihar गौरव गीत से ही होगा। न्यूज़ 18 के लिए पटना से शैलेंद्र कुमार की रिपोर्ट।
मेरे भारत के कंठहार तुझको शत शत वंदन Bihar.
दोस्तों नमस्कार। आपने जो ये अभी वीडियो देखा, ये Bihar गौरव गीत का मामला अभी आया है, जो अभी शीतकालीन सत्र समाप्त हुआ, उसमें 2020 में क्या चलन था, जैसा आपने सुना ही कि राष्ट्रगीत बजाया जाता था, लेकिन महागठबंधन की सरकार बनने के बाद उसे पलटकर Bihar गौरव गीत को अब जो है गाकर सम, सत्र की समापन की गई। इसमें जितने भी Bihar के लोग हैं, इनके कमेंट तो आपको इस चीज़ के सपोर्ट में मिलेंगे, लेकिन जितने भी आउटसाइडर्स हैं, जो गैर बिहारी हैं, वो इस चीज़ का विरोध कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि वो अपने राज्य में तो अपना राज्य गीत बजाना चाहते हैं, लेकिन Bihar को एक कॉलोनी बनाकर रखना उन्हें अभी भी उनके दिमाग में ये चीज़ चल रहा है कि Bihar को अभी भी हम कॉलोनी बना कर रखें, उपनिवेश बना कर रखें। ये तो है ही, चाहे Bihar सरकार की खामी के कारण हो, चाहे freight equalisation policy central government की तरफ से इसको लूटने के लिए लाया गया हो, चाहे कुछ भी किया गया हो, लेकिन उपनिवेश तो बना हुआ है ना हमारा Bihar. तो इसमें जो भी गैर बिहारी हैं जो कि ऐसा कमेंट कर रहे थे कि हमें आ, इस आ, ये बिल्कुल शर्मनाक है, ये है राष्ट्रगीत का अपमान। अरे भाई, इसमें राष्ट्रगीत का कैसे अपमान हो गया? इसमें अलगाववाद का कहाँ से बात आ गई इसमें? और फिर अलगाववाद हम क्यों कर रहे हैं यार? हमने, हम तो उल्टा अखंड भारत के निर्माता हैं। हम, हमारा तो ईरान तक हमारा सीमा है। अखंड भारत के निर्माता तो हम हैं, हम कैसे अलगाववाद करेंगे? हम तो अखंड भारत बनाएंगे फिर से, उसकी राजधानी फिर से पाटलिपुत्र बनाएंगे जो उसकी असली राज, राजधानी थी।
कुछ कमेंट है उसको देख लेते हैं। ये देखिए दीपक पाठक, ये कहीं बाहर से है, पाठक लोग ज़्यादा नहीं रहते हैं Bihar में, हैं भी तो माइग्रेटेड हैं ये सब। ये राष्ट्रगीत का अपमान है, प्रेसिडेंट में कुछ करना चाहिए। राकेश कुमार सिंह वेरी एक्सीलेंट। अब Bihar में Bihar गीत नहीं बजेगा तो क्या देशद्रोही को यूरेशिया भेजना चाहिए। कुमार मंगलम जी हो Bihar, बहुत सुंदर। ज़्यादातर नाइन्टी परसेंट यहाँ पे कमेंट आपको यही मिलेंगे कि आ, ये बिल्कुल सही हुआ। मैं कहता हूँ कि Bihar राज्य गीत अगर Bihar में नहीं बजेगा तो क्या हरियाणा में बजेगा, दिल्ली में बजेगा, पंजाब में बजेगा, हिमाचल में बजेगा, महाराष्ट्र में बजेगा, आसाम में बजेगा, बंगाल में बजेगा, झारखंड में बजेगा, जहाँ पे Bihar और बिहारियों के लिए इतना ज़्यादा हेट भरा हुआ है। तो मेरा यही कहना है, हमारे अपने इस वीडियो के माध्यम से मैं कहना चाहता हूँ कि जो ये राजगीत जो बजाया गया है ये बिल्कुल सही है, इसे बजाना चाहिए। और इसके तो बोल ही हैं मेरे भारत के कंठहार, ये इसमें से कहीं पर से भी सेपरेटिज्म की बात ही नहीं आ रही है। इसमें तो इसके बोल ही है मेरे भारत के कंठहार, तुझको सत सत वंदन Bihar. तो इसमें से कहीं पर से भी कोई बात अल, अलग अलगाववाद या फिर हेट फैलाने की नहीं आ रही। भाई हमारा अगर अपना गौरव है तो हम अपने गौरव क्यों नहीं बताएं, हम तो बजाएंगे ना। मैं इसको पॉलिटिकल एंगल नहीं देना चाह रहा हूँ कि कौन सी सरकार ने क्या किया नहीं किया, लेकिन ये फैसला बिल्कुल सही है। Bihar में आने वाले सभी प्राइवेट, सरकारी, सेमी गवर्नमेंट, चाहे जो जिस तरह के भी एनजीओ के हों, ट्रस्ट के हों, जिसके भी स्कूल हो, हों, उसमें शुरुआत Bihar प्रार्थना गीत से होनी चाहिए और समाप्ति के समय Bihar राजगीत ज़रूर बजाना चाहिए, ताकि जो हमारा एक, एक यूनिफिकेशन की जो बात है, जो हमारे एक बिहारी यूनिटी की बात है, वो आए हम लोगों में। जातिवाद से हमारा राज्य ऊपर उठे, हमारा राज्य तरक्की करे। जब हम, हम हमारा अतीत का गौरव वापस आए, ये नहीं कि हम लोग हमेशा से एक कॉलोनी बनकर रह जाएं, दूसरों की सेवा करते करते खुद लूट जाएं। बहुत हमने दूसरों की सेवा की, बहुत सारे राज्य हमारे चीप लेबर्स की वजह से कितने, कोई एक ट्रिलियन की बात कर रहा है, कोई दो ट्रिलियन की बात कर रहा है, और हमारा Bihar अभी ट्रिलियन से कई पीछे है। उनको वहाँ तक पहुँचाने में हमारा एफर्ट है, लेकिन खुद का हालत ख़राब है। तो इस छोटे से वीडियो में मैं ज़्यादा कुछ नहीं कहना चाहता था, जो मैं कहना चाहता था वो आ, मैंने बताया। और इसका सोर्स जो जो मैं बता रहा हूँ उसका रेफरेंस इस कमेंट सब में है। जैसे चार्ली टीचर इसने खुद लिखा है, Bihar सॉन्ग ही बजेगा अब एक अलग एनर्जी फील करता है हम बिहारियों पर। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है ना इसने ये, तो इसमें आपको हर जगह देखने को मिल जाएगा ये चीज़। तो देखिए यहाँ पर इसने लिख रखा है I love Bihar, तो ठीक है, बिल्कुल ही अच्छा। एक हेट कमेंट भी है, ये हर्षित है कोई, ये समुद्रगुप्त है ना अपना, वो लिखता भी है समुद्रगुप्त <laughs> गुप्ता एम्पायर वाला नहीं, ये जो कनिष्क कुम है मुंगेर से है, उसने अपना नाम बदल के समुद्रगुप्त कर लिया है। उस है ना वो वो लिखता है इडली पीपल, तो ये वाकई में ये इडली पीपल ये क्या लिख रहा है, I can understand Gujarat, Maharashtra, Karnataka और Tamil Nadu doing this stunt, but don't understand why state which lives off on the alms of other states and central government does this. भाई साहब हर्षित चूतिए, इस बात को समझो कि इस चीज़ में कहीं पर से भी हेट की बात ही नहीं है। जब कर्नाटक का अपना राजगीत हो सकता है, वो अपना झंडा बना सकते हैं, हम तो अपना झंडा भी नहीं बनाए। वहाँ एक स्टूडेंट था कर्नाटक ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में, वो जब उसकी डिग्री को अवार्ड किया गया तो वो राष्ट्रीय ध्वज की जगह वो अपना स्टेट का झंडा दिखा रहा था। तब तो वहाँ पे सारे कर्नाटक के कन्नडिगा लोग उसको जो है ये कर रहे थे, उसको सपोर्ट कर रहे थे, बोल रहे थे कि इतना ज़्यादा इनसिक्योर होने की ज़रूरत नहीं है। तो <laughs> भाई तुम लोगों को भी इतना ज़्यादा इनसिक्योर होने की ज़रूरत नहीं है। सबसे ज़्यादा प्राउड भारतीय हम ही लोग हैं, सबसे ज़्यादा प्राउड इंडियन हम हैं। Bihar रेजिमेंट की वजह से आज गलवान हमारे पास है, नहीं तो चला गया होता चीन के पास। तो तुम्हारे ज्ञान की ज़रूरत तुमको है, तुम अपने ज्ञान अपने तक रखो, हम लोगों को मत दो। इसी के साथ मैं इस वीडियो को समाप्त करता हूँ। जय हिंद, जय भागलपुर, जय अंग प्रदेश, अंगी भाषा अंगिका भाषा जिंदाबाद, जय Bihar, बिहारी अश्मिता जिंदाबाद।